इस वक्त हमसे बात करने के लिए पालीगंज के विधायक संदीपसौरभ जी मौजूद हैं। जिस तरह से नीतीश कुमार की तरफ से लगातार शिक्षक लोगों को ये आश्वासन मिला था विधानसभा सत्र के दौरान कि सत्र खत्म होता है और हम लोग शिक्षकों के साथ मीटिंग करेंगे, अब तो जुलाई का आखिरी समय चल रहा है, क्या हुआ?
देखिए, विधानसभा के समय तो निश्चित तौर से कहा गया था कि सत्र के बाद, और सत्र के बाद हम सब लोग जानते हैं कि विपक्ष की बैठक भी हुई, तो सरकार ने कहा कि विपक्ष की जब बैठक समाप्त हो जाएगी उसके बाद मीटिंग होगी। और बिहार में अभी चल रहा है शायद कैबिनेट का विस्तार और उसका सफलिंग रीसफलिंग चल रहा है, तो इसकी तैयारी में हो सकता है कि सरकार व्यस्त हो, लेकिन इसके बावजूद हम चाहते हैं कि सरकार ने जो कहा, आपके पास चलिए अभी समय कम है तो आप डेट अनाउंस कीजिए, कम से कम डेट की घोषणा सरकार करे। और इसी संबंध में माननीय उप मुख्यमंत्री महोदय से हमारी बात भी हुई और इसके अलावा कुछ और मुद्दों पर भी बात हुई। तो हमने तो डेट की बात की कि आप जल्दी से जल्दी डेट दीजिए और सारे नियोजित शिक्षक संगठनों को सूचित किया जाए। और संभवतः इसी कारण से अभी सब जिलों में जो चिट्ठी गई है कि शिक्षक संगठन जो रजिस्टर्ड हैं उनके पदाधिकारियों की मांग की गई है, नाम की मांग की गई है। तो हो सकता है कि वो बैठक के लिए ही तैयारी एक तरह से हो, क्योंकि कई बार ये हुआ है कि आंदोलन होता है, नियोजित शिक्षक लड़ते हैं और परमानेंट शिक्षक संगठनों से सरकार बात करके या शिक्षा विभाग बात करके निश्चिंत हो जाती है। तो हमने कहा कि ये नहीं होना चाहिए, अगर नियोजित शिक्षकों का मामला है तो उनके संगठन के साथ ही बात होना चाहिए। तो सरकार ने कहा कि ठीक है। उस समय हमको कहा गया कि 3-4 दिन के अंदर हम डेट अनाउंस करेंगे, तो 3-4 दिन तो होने जा रहा है अब धीरे धीरे। तो हम लोग जुलाई के अंत तक यानी 31 जुलाई तक हम लोग इंतज़ार करेंगे और उसके बाद बिहार शिक्षक संघर्ष मोर्चा, जो अलग अलग शिक्षक संगठनों का एक साझा मोर्चा है और इसी एक मांग को लेकर के केंद्रित है ये मोर्चा, उसकी हम लोग तुरंत बैठक करेंगे। उसके बाद अगर सरकार नहीं डेट देती है तो, और फिर हम लोग आगे का रणनीति तय करेंगे वहाँ से।
शिक्षक संघ कह रहे हैं कि 5 दिन का टाइम चाहिए, यानी कि 5 दिन का अल्टीमेटम उन लोगों ने दिया है। अगर 5 दिन में बैठक नहीं होती है तो विद्यालय में इस बार ताला जड़ेंगे।
तो देखिए, क्या जड़ना है वो तो एक शिक्षक संगठन, वही मैं कह रहा हूँ कि इस तरह का व्यापक मुद्दा है ये और बिहार के सारे शिक्षक इससे इन्वॉल्व मन जुड़े हुए हैं। तो कोई भी मसला आए तो एक शिक्षक संगठन अगर चाहे कि हम ताला जड़ दें और बाकी शिक्षक उसमें कोऑपरेट ना करें तो फ्लॉप हो जाएगा। इसीलिए जो भी रणनीति बनेगी ताला जड़ने का या दोबारा से पटना में आंदोलन करने का या जिला स्तर पर आंदोलन करने का या किस तरह से करना है या हड़ताल में जाने का, तो इस तरह की कोई भी रणनीति बनेगी तो एक व्यापक बैठक करके सारे शिक्षक संगठन एक बार एक मंच पर आकर के बात करें। हम यही चाहते हैं। इस आंदोलन की सबसे बड़ी खासियत यही है कि इसमें अलग अलग संगठन जो हैं शिक्षकों के, वो अलग अलग पहलकदमी न लेकर के एक साझा मंच के तहत पहलकदमी ले रहा है।
तो 5 दिन का जो भी समय कह रहे हैं लोग, तो वही हम कह रहे हैं 31 तक, इस महीने के अंत तक हम लोग देखते हैं, उसके बाद हम लोग फिर बात करके और एक बैठक बुलाएंगे ही।
शिक्षक संघ में आक्रोश इस चीज़ को लेकर के है कि लगातार आप 4 माह से कह रहे हैं कि आप मुख्यमंत्री से मिल रहे हैं, उप मुख्यमंत्री से मिल रहे हैं, लेकिन आपकी बात को नहीं सुना जा रहा है। तो ऐसे में क्या सरकार आपकी बात को गठबंधन में होने के बावजूद सुनती नहीं है? तो शिक्षक संघ कह रहे हैं कि आपको आपने जो सहमति दी है उसे वापस लेनी चाहिए।
देखिए, हम लोग जो सरकार के पास बात कहते हैं, एक तो हमारी पार्टी जो सरकार को भी बाहर से समर्थन दे रही है, तो हम लोग की तो भूमिका यह है, हमारी पार्टी ने तो शुरुआत में ही ये भूमिका तय कर ली कि हम इस दौर के जो जनता के सवाल रहेंगे, जो आंदोलन के मामले रहेंगे, उनका सही और सार संक्षेप में उसका जो मांग है वो सरकार तक ले जाएंगे। तो ये तो हमारी पार्टी ने शुरुआत में अनाउंस किया जब ये सरकार बनी। तो महागठबंधन बना है किस आधार पर? कि सांप्रदायिक और लोकतंत्र पर हमला करने वाली, संविधान पर हमला करने वाली ताकतों को सत्ता से बेदखल करना, इस आधार पर ये बना महागठबंधन। तो महागठबंधन में अगर अभी भी ये चीज़ है कि हमें बीजेपी से लड़ना है, उसकी जनविरोधी नीतियों के खिलाफ एकजुट रहना है, तो सवाल ही नहीं उठता कि हम इस महागठबंधन से अलग हो जाएंगे। हम तो इसके पैरोकार हैं कि बड़ी एकजुटता होनी चाहिए। जहाँ तक बात रहा कि शिक्षक संगठनों का मसला, देखिए कोई भी बात हम सरकार तक ले जाते हैं तो ले जाने के दरमियान हमारे पास एक तो तर्क होता है। शिक्षक संगठन में ये जो राज्यकर्मी वाला मामला है, इसके सारे तर्क को ठीक तरीके से सजा करके मैंने कई बार आपके चैनल पे भी कहा, सरकार तक लिखित में भी ले गए और वहाँ से सरकार के संज्ञान में आया। और ये हम लोगों के सतत प्रयास के बाद, शिक्षक के एकजुट आंदोलन के बाद ही ये हुआ कि सरकार ने कहा कि ठीक है, हम वार्ता का समय दे रहे हैं। तो ऐसी बात तो नहीं कि सरकार सुन ही नहीं रही है। अब बात है कि सरकार उसको मानेगी कैसे, तो उसके लिए दोनों तरफ का रास्ता है। हमने बात करना है, कोई शिक्षक संगठन ये कह नहीं सकता, कोई एक व्यक्ति नहीं कह सकता है कि हमने आंदोलन रोक करके कहा कि हम सरकार में हैं और हम बात कर लेते हैं। हमने कहा कि आप सड़क पर आंदोलन को तेज रखिए और उस तेज आंदोलन के दबाव में सरकार वार्ता करने के लिए तैयार होगी।
आपने 31 जुलाई तक का सरकार को अल्टीमेटम दिया है, अगर उसके बाद अगर सरकार नहीं सुनती है तो क्या होगी आपकी?
उसके बाद हम लोग जो बिहार शिक्षक संघर्ष मोर्चा हमने बनाया है, और ये बिहार के नियोजित शिक्षक संगठनों का मोर्चा है, एक साझा मोर्चा है, उसकी बैठक बुलाएंगे और उस बैठक में हम लोग विस्तृत चर्चा करेंगे कि क्या करना है आगे, और फिर हम लोग तुरंत उस पर कार्रवाई करेंगे, उस दिशा में बढ़ेंगे।
तो आपने सुना कि जिस तरह से लगातार शिक्षक संघ के अंदर आक्रोश इस चीज़ को लेकर के है कि सरकार ने 14 जुलाई के बाद की बातें कही थी कि उन लोग के साथ बैठेंगे शिक्षक संघ लोगों के साथ, और जो बीच का रास्ता राज्यकर्मी का दर्जा, साथ ही साथ कई सारे उन लोगों के मुद्दे हैं जिस पर वार्ता होगी। लेकिन अब तक आज जुलाई का आखिरी सप्ताह चल रहा है, बावजूद इसके बातें नहीं सुनी गई। तो संदीप सौरभ जो माले के विधायक हैं वो लगातार आंदोलन और प्रदर्शन में साथ दिए हैं। उनका भी कहना है कि 31 जुलाई तक अगर बातें नहीं सुनी गई या फिर मीटिंग नहीं हुआ इन लोगों के साथ तो आगे की रणनीति भी तय करेंगे और आगे का जो हो सकता है आंदोलन और प्रदर्शन फिर से जारी होगा। फिलहाल के लिए इतना ही, बने रहे kashish news के साथ पटना से।